अब मौझूद नहीं बस यही, एक जीवन गायब हो गया, आप उसके लिए नहीं रो रहे हैं, बाद बस इतनी है कि एक व्यक्ति जो आपके लिए कुलाज का एक हिस्सा था, अब मौजूद नहीं है, इसलिए ये आपके जीवन में एक खाली जगह छोड़ देता है, वो आपके कितने करीब थे, उ इतनी बड़ी खाली जगह छोड़ देता है, तो आप किसी व्यक्ति की मृत्यू से नहीं जूज रहे हैं, आप उस खाली जगह से जूज रहे हैं, जो वो आपके जीवन में छोड़ गए हैं, मान लीजे, दूर का रिष्टेदार या कोई दोस्त, एक परिचित व्यक्ति, म तमस्या ये है कि आप ये खाली जगह भरना चाहते हैं, जो आप में हैं, इस खाली जगह की वज़य है, अब जो मैं कहूंगा, वो उस थिती में मौझूद लोगों को बेरहमी लग सकती है, पर ये समझना जरूरी है, अगर आपको सांत्वना चाहिए, अगर कोई मेरे पास आता है, जिसने अभी अभी अपने प्रिये को खोया है, तो मैं उन्हें गले लगा करूँ, उनका बचाप करूँगा और सांत्वना दूँगा, पर ये तय करें, कि आपको आराम चाहिए, या जीवन में एक समाधान, क्योंकि आज ये व्यक्ति मरेगा, कल वो मरेगा, पर स मैं खुद मर सकता हूँ, कोई फर्क नहीं पड़ता, लोग मरते रहते हैं, क्योंकि हम मरने वाले लोग हैं, आईए इससे समझते हैं, हम सभी मरने वाले लोग हैं, सबसे पहले हमारे मन में ये पक्का होना चाहिए, कि हम एक दिन मरेंगे, तो हमें समझना चाहिए, कि दु कि आपने उस व्यक्ति की अपने शरीर में कितनी आदाश्ट बनाई है, मान लें कि अगर वो आपका बच्चा या पती या पत्नी या कोई बहुत करीबी रिष्टा हो, तो आपके शरीर में कुछ यादाश्ट होगी, इसे पारंपरिक रूप से योग संस्कृति में रुणानु बंध कहते हैं, यानि शरीर ने एक बंधन बनाया है, आपकी मानसिक मित्रता, मेल और प्रेम वगरह से परे, शरीर ने खुद या बंधन बनाया है, कई लोग ये महसूस करते हैं, उनका कोई करीबी कहीं मर गया, उन्हें कोई जानकारी नहीं मिली, पर अचानक उनकी उर्जा कम हो गई है, और वो नहीं जानते कि क्या हुआ है, पर वो अचानक लगबग बीमार हो गए, वो कमजोर महसूस करने लगे, फिर कुछ घंटों या कुछ दिनों के बाद, उस व्यक्ति के मृत्यू की जानकारी मिली, पर ये पता चलने से काफी पहले ही, उन्हें वैसा महसूस हुआ, क्योंकि शरीर में एक तरह की प्रक्रिया है, कि यादें खुद को मिटाने लगती है, और आपको लगता है कि आपको कोई छोड़ रहा है, 21 साल की उमर तक, अपने माता पिता या बच्चों के साथ, आपका रुनानुबंध सबसे मजबूत होता है, 21 वर्ष की आयूब पार करने को, पहली तिमाही कहते हैं, योग की दृष्टी से, जीवन का चक्र 84 साल का है, पहली तिमाही, यानि 21 साल, 21 से कम की उमर में, आपके माता पिता मर जाए, या 21 से कम उमर का बच्चा मर जाए, तो परिशानी सिर्व भावनाव में नहीं, शरीर में भी परिशानी होगी, वो शरीर में प्रकट होगी, शारेरिक इसलिए होगी क्योंकि रिन अनुबंद मजबूत है पर 21 के बाद काफी हद तक विचारों और भावनाओं में परिशानी होती है रिन अनुबंद से हमारा मतलब है कि आपकी भावनात्म या मानसिक परिशानी अलग चीज़ है रिन अनुबंद यानि शरीर की यादे है शरीर में यादे होती है क्योंकि जिसे आप माता-पिता कहते हैं वो इस शरीर का अधार है आपके बीच एक बहुत गहरा यादों का रिष्टा है जो 21 वर्ष तक सबसे मजबूत होता है 21 के बाद ये कमजोर हो जाता है पूरा खत्म नहीं होता, बस कमजोर होता है आपकी पीड़ा काफी हद तक भावनाओं और विचारों में होगी अगर आप मानसिक और भावनात्मक रूप से संतुलित हैं तो आप देखेंगे कि आप इसे आसानी से संभाल लेंगी क्योंकि सिस्टम में शारेरिक उथल पुथल नहीं होगी पर अगर उनका पती मर जाए तो वो रिन अनुबंध शारेरिक परिशानी देगा क्योंकि वो अलग तरह का रिन अनुबंध है साथ, साड़े साथ साल से कम उम्मर के बच्चों में ज्यादा रिन अनुबंध नहीं होता माता पिता में शायद बहुत अधिक रिन अनुबंध हो पर बच्चों में ज्यादा रिन अनुबंध नहीं होता वजह सिर्फ मांसिक नहीं है साड़े साथ साल से कम के बच्चों को ज्यादा तकलीफ नहीं होती शारिर कुथल पुथल नहीं होती देख भाल ना हो तो परिशानी हो सकती है अगर वैसी इस्थितियां हो तो मैं इस चीज़ की गहराई में नहीं जाना चाहता पर अगर किसी महीला की उम्र 42 से ज्यादा है और वो अपने माता-पिता को खो दे तभी इस संस्कृति में महीलाओं को कर्मकांड नहीं करने पड़ते कर्मकांड मृतकों के लिए होते हैं आप पर उनका ज्यादा असर नहीं होता पर 21 से कम के लोगों को कर्मकांड करना बहुत जरूरी है क्योंकि वो मृतकों के लिए भी है और आपके लिए भी यह आपके लिए बहुत जरूरी है क्योंकि जो मर गया वो गया जो होता है हुआ पर शायद आपके जीवन में उथल पुथल बनी रहे क्योंकि एक भौते क्या आदाश्ट है जो आपको एक अलग स्थर पर पीड़ा देगी भले ही आप मानसेक और भावनात्मक रूप से संतुलित हो फिर भी आपके अंदर एक दर्द बना ही रहेगा हमारा शरीर उस वन्ष की जानकारी से कभी भी पूरी तरह मुक्त नहीं होता जो हमें माता-पिता से मिली है उससे परे जाने का एक तरीका है पर हम पूरी तरह आजाद नहीं है बहुत एक शरीर एक खास तरह से काम करता है तो बस तीन दिन तक अलग रहना और साधना करना अगर आप और कुछ नहीं जानते तो बस महामंत्र ओम नमश शिवाय का तीन दिन जितना हो सके उतनी तीवरता से जाप करें आप दिन में कम से कम साड़े चार घंटे ऐसा करें तो परिशान होनी की जरूरत नहीं है क्योंकि दूर रहना अच्छा है वो एक समवेदन शील समय होता है पर अब मृत्यू और अंतिम संसकार, मृत्यू के बाद की चीजें एक सामाजिक बक्वास बन गई है लोग घर पर आते हैं, आपको उन्हें कुछ खिलाना या पिलाना पड़ता है पश्चिमी देशों में ये एक बड़ी बात हो गई है भारत में भी ऐसी चीजें हो रही है बहतर यही होगा कि आप समाज की बक्वास से दूर होकर कुछ समय अकेले रहें जब आपके जीवन से कोई मैत्वपून व्यक्ती चला जाए तो ये जरूरी है कि आप समाजिक चीजों से खुद को बहलाने के बजाए अकेले रहकर अपने साथ कुछ करें ये समाजिक चीजें हैं, लोगों का दुख संबालने का तरीका है मूवी देखना, किताब पढ़ना, या फिर टीवी देखना दिल बहलाने की कोशिश ना करें हमें अपने अंदर की परिशानियों का सामना करना चाहिए अपना ध्यान भटकाने की कोशिश ना करें ध्यान भटकाना समाधान नहीं है